जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव। 2024 में कुशा अमावस्या किस दिन है? तो चलिए आज मैं आपके साथ कुश अमावस्या के दिन की कुछ खास ऐसी बातें लेकर आई हूँ और 2024 में ये अमावस्या तिथि किस दिन है, इसलिए भाद्रपद की पड़ने वाली अमावस्या को हम कुश अमावस्या भी कहते हैं। बहुत ज़्यादा खास और विशेष होती है, इसलिए कि इसमें कुश अमावस्या का मतलब ही आपको समझ में आ रहा होगा कि कुश और पितरों के तर्पण के लिए कुश का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, इसलिए पवित्रता और शीतलता प्रदान करता है कुश। तो कुश आप इस दिन ज़रूर से ज़रूर लेकर आएँ और अपने पितरों का जब तर्पण करें तो उसमें कुशा का इस्तेमाल ज़रूर करें। अब बात करेंगे 2024 में ये अमावस्या किस दिन है, तो 2024 में भाद्रपद अमावस्या पर दो दिन वाला दुर्लभ संयोग बन रहा है। सोमवार को मिलेगा सौभाग्य, जिसे कि सोमवती अमावस्या कहा जाएगा, और मंगलवार 3 सितंबर को पाएंगे धन लाभ। जी हाँ, भौमवती अमावस्या। इस बार दोनों दिन उदय तिथि में हमें अमावस्या की तिथि प्राप्त हो रही है, तो इसलिए दो और तीन दोनों दिन ही अमावस्या तिथि शुभ मानी जा रही है। सोमवती अमावस्या सौभाग्य को दर्शाती है, आपके सौभाग्य लेकर आती है, और भौमवती अमावस्या आपके धन की जुड़ी हुई समस्याओं को दूर करती है। तो इस साल भाद्रपद की अमावस्या दो दिन पड़ रही है, तो आप दोनों ही दिन कर सकते हैं कुछ खास उपाय और अपने पितरों का तर्पण भी। अपने पितरों को याद करने के लिए आपको दो दिन प्राप्त हो रहे हैं और साथ में ही इसे हम कुशा अमावस्या भी कहते हैं। तो इस बारी इतनी खास योगों में आ रही है ये अमावस्या तिथि और मैं आपके लिए कुछ खास ऐसे उपाय ना लेकर आऊं अपने पितरों को प्रसन्न करने के लिए, तो ऐसा हो ही नहीं सकता। तो जैसे कि हम बात कर रहे हैं सोमवती अमावस्या और भौमवती अमावस्या, जो कि दो और तीन सितंबर, तो इस दिन ऐसे खास उपाय क्या किए जाएंगे। तो दो दिन पड़ रही है भाद्रपद मास की अमावस्या। मैं आपको समय भी बता देती हूँ पंचांग के अनुसार और हमारे हिंदू कैलेंडर के अनुसार भाद्रपद की अमावस्या तिथि 2 सितंबर को सुबह पाँच बजकर इक्कीस पे प्रारंभ हो जाएगी, जो कि उदया तिथि में हमें मिल रही है, और 3 सितंबर को सुबह सात चौबीस बजे तक रहने वाली है ये अमावस्या तिथि। अब 2 सितंबर को सूर्योदय जो हो रहा है वो सुबह 6 बजे होगा, तो हमें उदय तिथि में ही अमावस्या तिथि प्राप्त हो रही है 2 सितंबर, जिसे कि सोमवती अमावस्या के नाम से भी जाना जाएगा और कुशा अमावस्या के नाम से भी। साथ में वहीं दूसरे दिन 3 सितंबर को भी सूर्य उदय सुबह 6 बजे हो रहा है और हमारी जो अमावस्या तिथि का समापन है वो सात बज के चौबीस मिनट सुबह के हो रहा है। तो इसके अनुसार हमें 3 सितंबर मंगलवार को भी अमावस्या की उदय तिथि मिल रही है, तो भौमवती अमावस्या हो गई है।
तो इस आधार पर हम दोनों दिन सोमवती और भौमवती अमावस्या का पालन करेंगे और अपने पितरों को प्रसन्न करेंगे। साथ में बहुत ही दुर्लभ योगों का निर्माण हो रहा है, तो सोमवती अमावस्या के दिन शिव योग सुबह से ही लग जाएगा और शाम के छह बज के बीस मिनट तक रहने वाला है और उसके बाद लगेगा सिद्ध योग जो पूर्ण रात्रि तक रहेगा। तो आप समझ सकते हैं कितने दुर्लभ योगों में आ रही है अमावस्या। और साथ में भौमवती अमावस्या के दिन भी सिद्ध योग सुबह ही सात बज के पाँच मिनट पे शुरू हो जाएगा और शाम के सात पाँच तक रहेगा। उसके बाद शुरू होगा साध्य योग जो कि चार सितंबर को रात्रि के आठ बजे तक रहने वाला है। जब शिव योग आता है या सिद्ध योग आता है, साध्य योग आता है, तो ऐसे योगों में जब हम कुछ खास उपाय करते हैं तो हमारे जीवन में चल रही किसी भी प्रकार की समस्या वो अवश्य ही दूर होती है। अब सोमवती अमावस्या जैसे कि सौभाग्यशाली होती है, सौभाग्य को दर्शाती है, तो ऐसे में सौभाग्यवती महिलाएं इस दिन जरूर से जरूर पीपल के वृक्ष की पूजा आराधना करें। और कहा जाता है कि हमारे पितरों का वास भी पीपल के वृक्ष में होता है और जिस घर के पितृ प्रसन्न होते हैं उस घर में दुख, बीमारी, कष्ट, परेशानी, कर्जा कुछ भी नहीं आता है। तो इस दिन आपने करना ज़रूर है, एक लोटे जल के अंदर आप कच्चा दूध मिलाएं, तिल मिलाएं, थोड़ी सी कुशा ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल करें, इसलिए कि कुशा अमावस्या भी है। और तिल कुछ मीठा मिलाकर एक लाल धागा आप जो कलावा होता है उसका पूरा एक बंडल लेकर चले जाएं पीपल के वृक्ष के पास और ये महिलाएं ये जल अर्पण करें और अर्पण करने के बाद अपने पितरों का स्मरण करें, अपने देवी देवताओं और इष्ट देवी देवताओं का स्मरण करें, भगवान शिव शंकर, माता पार्वती का स्मरण करें सदा सौभाग्यशाली रहने के लिए। और फिर आपने जो कलावा मोली लिया हुआ है उसको एक टहनी में बांधे पीपल की और फिर आपने पीपल की परिक्रमा लगा लेनी है सात इक्कीस इक्यावन एक सौ आठ। और कोशिश करें कि जब आप ये परिक्रमा लगाएं तो आप ओम नमः शिवाय मंत्रों का उच्चारण करें, मगर जब आप मंत्र कर रहे हो, परिक्रमा लगा रहे हैं, तो उस वक्त आप किशमिश या मखाने का इस्तेमाल कर सकते हैं। उन्हें आप घर से ही गिन के लेके जाएं। आपको जितनी परिक्रमा लगानी है उतने गिन लें और जैसे जैसे आपकी परिक्रमा पूरी होती जाए आप वो मखाने या किशमिश पीपल की जड़ के पास छोड़ते जाएं, बाद में वो छोटे छोटे जीव जंतु हैं वो खा लेंगे। इस तरह से इस पितृ अमावस्या पे ज़रूर से ज़रूर आप सौभाग्यशाली महिलाएं इस कार्य को करें, अपने घर में सुख समृद्धि का वास लेकर आएं। अब भौमवती अमावस्या बहुत ज़्यादा खास होती है। जब भौमवती अमावस्या पड़े तो आप का अगर बैंक में कोई लोन चल रहा है, कोई कर्जा है, उससे मुक्ति पाना चाहते हैं तो भौमवती अमावस्या के दिन ज़रूर से ज़रूर हनुमान जी की पूजा आराधना करें और पीपल के वृक्ष के पास नीचे बैठ जाएं और वहाँ पे कम से कम सात बार हनुमान चालीसा का पाठ करें, सात परिक्रमा लगाएं और इस तरह से करते हैं। और साथ में केले का पौधा आप किसी भी मंदिर में लगवाते हैं, इस अमावस्या पर तो आपके जो कर्ज मुक्ति के रास्ते खुलने शुरू हो जाते हैं और अपनी पूजा आराधना ज़रूर से ज़रूर भक्ति भावना के साथ करें और एक जटा वाला नारियल लें, सर से लेकर पैर तक एक लाल धागा ले लें और उस पर बाँध दें। नहीं तो आप धागे को ही सात बारी उस पर लपेटें, अपने सर से एंटी क्लॉकवाइज घुमाएँ और किसी भी नदी में जल प्रवाहित करें। भौमवती अमावस्या के दिन ऐसा करने से आपके जीवन में चल रही धन से जुड़ी समस्याएँ दूर होती है, कर्ज मुक्ति मिलती है और आटे की 108 गोलियाँ बना लें। और अमावस्या जब भी पड़ जाए अमावस्या, कोई भी अमावस्या, चाहे वो सोमवती हो, भौमवती हो, कोई भी अमावस्या तिथि हो, आटे की गोलियाँ बनाएँ और किसी भी तालाब के झील के पास जाएँ, जाके वहाँ मछलियों को ये आटे की गोलियाँ खिलाने से आपके पितृ प्रसन्न होते हैं और आपके जीवन में चल रही किसी भी प्रकार की समस्या है उससे आपको निजात मिलती है। धन लाभ और वित्तीय स्थिति को मजबूत करने के लिए एक रक्षा सूत्र आज के दिन ज़रूर से ज़रूर ले लें और रक्षा सूत्र सवा मीटर का ले लें, उसके ऊपर सात गांठें लगाएँ और लगाते हुए अपनी मनोकामना इच्छा बोलते हुए इस रक्षा सूत्र को आप अपने मुख्य दरवाजे के चौखट पर बाँध दें और फिर अगली अमावस्या पर आप इसे खोलकर किसी भी पीपल के वृक्ष के पास छोड़ाएँ और एक दूसरा नया बांधें। इस तरह से एक साल पूरे आप अमावस्या पे ये क्रिया करते हैं तो आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि का वास होता है, पॉजिटिविटी बनी रहती है, आपके जीवन में चल रहे जो भी कलह कष्ट हैं वो दूर हो जाते हैं।
कोई भी कार्य आपके जीवन में हो, आपको पितरों का आशीर्वाद मिले बगैर आप उसमें सफलता प्राप्त नहीं कर सकते। तो अमावस्या तिथि पर अपने पितरों का आशीर्वाद जरूर से जरूर प्राप्त करें। अपने पितरों के आशीर्वाद के लिए अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके पितृ प्रसन्न हैं और आपसे बहुत ज़्यादा खुश हैं, तो आप अमावस्या पे कोई भी कार्य शुरू करते हैं तो आपको उस कार्य में सफलता बहुत ज़्यादा मिलती है। और साथ में अगर आप किसी मुसीबत में, कष्ट में, परेशानी में हो और आपने जैसे ही अपने पितरों का नाम लिया और आप उन चीज़ों से, उन कष्टों से, उन परेशानियों से बाहर निकल जाते हैं, तो इसका मतलब आपके ऊपर आपके पितरों का आशीर्वाद बना हुआ है। मगर यहीं इसका उल्टा, आप कोई कार्य शुरू कर रहे हैं, उस कार्य में आपको लाभ प्राप्त नहीं हो पा रहा और आए दिन आप किसी मुसीबत या कष्ट या परेशानी में उलझते चले जाते हैं, आपके घर में मांगलिक कार्य रुके हुए हैं, संतान उत्पत्ति रुकी हुई है, ऐसे में आप ज़रूर से ज़रूर अपने पितरों को याद करें और अपने पितरों के लिए कुछ दान पुण्य ज़रूर करें। अब जैसे कि अमावस्या तिथि है, इस अमावस्या तिथि पर आप तीन प्रकार के दान कर सकते हैं। सबसे पहला देवदान, दूसरा अन्नदान और तीसरा आपका पितृदान। तो इसमें आपने करना क्या है, जैसे कि अन्नदान में आप वस्त्र दान भी कर सकते हैं। तो जब देवदान होता है, देवदान के लिए आप किसी भी मंदिर में कोई भी धार्मिक चीज़ें हों या आप कोई दिया हो, भगवान जी के कपड़े हो, मालाएं हो, कोई भी चीज़ आप किसी मंदिर में पुजारी जी को देकर आए या पुजारी जी को कोई भी आप आभूषण भगवान जी के होते हैं या कोई वस्त्र आप इस तरह से दान करके आएं।
दूसरा जो दान है, अन्नदान या वस्त्रदान, आप किसी भी गरीब को आप आज के दिन कपड़े दे सकते हैं, खाना खिला सकते हैं, जो भी आपकी क्षमता हो, पैसे जो भी आप कर सकते हैं, ज़रूर से ज़रूर करें। तीसरा दान है आपका पितृदान। पितृदान में आपने करना क्या है, पंडित या पुजारी को बुलाएं घर में, अपने पितरों को स्मरण करें, कुछ पिंडदान वगैरह करें और उसकी तरह जो आप पितृदान करते हैं उसमें आप बड़ी बड़ी चीज़ों हैं नहीं तो छोटी छोटी चीज़ों से ही शुरुआत कर सकते हैं। कुछ ना कुछ आप अच्छा बनाएं और जैसे कि कौवे को, कुत्ते को, गाय को या पीपल के वृक्ष के पास उन चीज़ों को रख कर आएँ और गरीबों में बांटें, खाएं, सबको खिलाएं। मतलब आप खुशी के साथ उस दिन को सेलिब्रेट करें। ये नहीं कि अमावस्या है और आपके पितर हैं और आप दुखी हो जाएं। देखिए वो तो चले गए हैं, आपके पूर्वज बन चुके हैं, मगर उनका आशीर्वाद प्राप्त करना है तो इस दिन को भूले ना। जब आप त्योहारों को नहीं भूलते तो पितृ अमावस्या हो तो इन अमावस्या तिथि को नहीं भूलना चाहिए। मैं आपको बता दूं कि अमावस्या पे ही दिवाली मनाई जाती है और हम तब कितने खुश होते हैं, अपने घर को जगमग करते हैं, माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना करते हैं, उनके आने की, आगमन की स्वागत करने के लिए हम सब कुछ करने को तैयार होते हैं। तो हर अमावस्या पे आप माँ लक्ष्मी को याद करें, पूजा आराधना करें। ज़्यादा दीपक नहीं, कम से कम पांच दीपक तो अपने घर में ज़रूर जलाएं। आटे के ही बना लें अगर आपको मिट्टी के नहीं मिलते हैं तो। खुश हों, खुशियों के साथ इस अमावस्या को, हर अमावस्या को सेलिब्रेट करें। लक्ष्मी जी की पूजा आराधना करें, पांच दीपक अपने घर में प्रज्वलित करें, मंदिर में जलाएं, तुलसी के समक्ष जलाएं, चौखट पे जलाएं, आंगन में जलाएं, रसोई घर में जलाएं। इस तरह से हर अमावस्या पे करें। देखिए आपको अपने पितरों का तो आशीर्वाद प्राप्त होता है, साथ में ही आपके देवी देवताओं, इष्ट देवी देवताओं का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। अब मैं आपके साथ कुछ खास ऐसा जो कि ये जो अमावस्या आ रही है इस पे करने वाला उपाय लेकर आई हूँ। बहुत ज़्यादा ही खास और विशेष है, अगर सही तरीके से अगर इन्हें आप करते हैं। सबसे पहला देखिए, अगर आपके घर में काम वाली लगी हुई है, झाड़ू पोछा करने वाले आती हैं, ठीक है, मगर आपने अमावस्या वाले दिन और इस अमावस्या से शुरू करके अगर हर अमावस्या आप ये उपाय करते हैं तो आपके घर में देखिए चमत्कार खुद दिखेगा। रोज दिन वो कोई भी करके जाए झाड़ू पोछा, बट आपने अमावस्या तिथि पर स्वयं से करना है। आप क्या करेंगे, आपको मतलब कि एक दिन रात को पहले एक कांच की ग्लास ले लें, उसमें पानी भर लें, उसमें थोड़ा सा आपको दालचीनी का पाउडर और थोड़ी सी शक्कर मिलानी है। साथ में आपको अगर कपूर का ऑयल मिल जाता है तो वो मिला दीजिए, अगर कपूर का ऑयल नहीं मिल रहा है तो कपूर को क्रश कर दे, पीस के और उसमें डाल दें। साथ में आपने थोड़ा सा इसके अंदर जायफल का पाउडर भी डाल देना है। ये जल आपका तैयार हो गया, रसोई घर में ही रख दीजिए। अगले दिन सुबह उठें, झाड़ू उठाएं। अब झाड़ू आपने एक डायरेक्शन से लगानी है, अंदर से बाहर की तरफ आना है। ये नहीं करना कि आपने पहले एक रूम में लगा लिया, फिर इधर से लगा लिया, उधर से, मतलब डायरेक्शन आपकी ऐसे होगी कि अंदर से आप बाहर की तरफ जाते जा रहे हैं और साथ में आप ये बोलते जा रहे हैं कि आपके घर की दुख, बीमारी, कष्ट, रोग, परेशानियां कर्ज, कलेश सब घर से बाहर जा रहा है। आपके घर में सुख समृद्धि है और उन्हीं की जगह है, वही आपके घर में रहेंगे। सारी बुरी चीज़ें आपके घर से बाहर हैं, उनकी कोई जगह नहीं है आपके घर में। इस तरह से बोलते हुए आप झाड़ू लगा दें, अपने मुख्य दरवाजे को साफ करें। उसके बाद जो आपने एक गिलास पानी के अंदर सारी चीज़ें मिला के रखी हैं, आप एक बाल्टी, जो भी पोछे की बाल्टी है वो ले लीजिए साफ। उसके अंदर आपने नॉर्मल पानी लेना है, फिर वो जो एक गिलास वाटर आपने बना के रखा वो आप इसके अंदर डाल दीजिए। डाल के फिर आपने पोछा लगाना है। पोछा लगाते समय भी आपने सेम वही चीज़ें रिपीट करनी है जैसे कि मैंने अभी आपको पहले बताया। सब पॉजिटिव वे में बोलना है कि आपके घर में सिर्फ खुशियों की जगह है, ठीक है। ऐसा बोलते हुए पोछा लगाएं। ये तो आपकी पहली रेमेडी होगी। दूसरी रेमेडी जो आपने करनी है वो क्या है, ये रेमेडी आपकी है, एक आपको मिट्टी का मटका, कलश कुछ भी ले लीजिए। मिट्टी का नहीं तो आप किसी भी धातु का, मेटल का भी ले सकते हैं, तांबे का, कांसे का, स्टील का, चांदी का, जो भी आपके पास कलश हो आप उस कलश को ले लीजिए। उस कलश में आपने थोड़ी सी डाल देनी पीली सरसों। पीली सरसों क्या आपके जुपिटर मतलब गुरु ग्रह के लिए होगी। साथ में आपके घर में कोई पुराना चांदी का सिक्का होगा वो आपने इसके अंदर डाल देना है। ये दोनों चीज़ें आपने इसके अंदर डाल देनी है। डालने के बाद आपने इसके अंदर गूगल पे प्रिंट पर, पिंटरेस्ट वगैरह पे आपको ब्लू कलर का लोटस की फ़ोटो मिल जाएगी। आप उस फोटो को ले लीजिए और वो अभी आपने इसके अंदर रख देनी है। साथ में आपको कुबेर जी की फ़ोटो मिल जाएगी, हंसते हुए कुबेर जी की, वो भी आपने लेनी है और वो भी आपने इसी कलश के अंदर रख देनी है। और इसका मुख आपने लाल रंग के कपड़े से बांध देना है। थोड़ा सा आप इस पर इत्र ज़रूर लगा दें, शुक्रदेव को प्रसन्न करने के लिए इत्र छिड़क दें, खुशबू और गंगा जल छिड़क के साफ करें। अब आपके घर का जो नॉर्थ साइड है, ठीक है, आपके घर की जो उत्तर दिशा है, आपने वहाँ पर उत्तर पूर्व दिशा हो या तो अगर आप पॉसिबिलिटीज़ नहीं है, देखिए वैसे तो ये उत्तर दिशा में ही रखना है इस कलश को, और इस कलश को आप दीपावली की अमावस्या तक रख दें। आज रखेंगे और फिर इसको दीपावली की अमावस्या तक आप रखा रहने देंगे। आप खुद ही देखेंगे कि आपके घर में चमत्कार दिखना शुरू हो रहा है। और जब दीपावली की अमावस्या आएगी तो आप इनमें से सारी चीज़ें निकाल लेंगे और निकालने में जो चांदी का सिक्का है उसे आप अपने मंदिर में पूजा स्थल पर रख दीजिए। बाकी की जो चीज़ें होंगी वो आपने पीली सरसों है और ये जो फोटोज़ हैं इन्हें आपने किसी भी नदी में जल प्रवाहित कर देना है। और फिर इसी तरह से एक नया कलश आपने दीपावली की अमावस्या के दिन भी स्थापित करना है। देखिए परिवर्तन आपको खुद ही दिखना शुरू हो जाएगा और जब दिखने लगेगा तो आप ये उपाय खुद ही कर लेंगे। देखिए ना करने से कुछ करना अच्छा है और कहते हैं ना एक उपाय बदल सकता है आपकी किस्मत, मगर उसे सही तरीके से, सही विधि पे, सही समय पे किया जाए। और इससे अच्छा समय और विधि योग तो कोई है ही नहीं। इतने अच्छे अच्छे योगों में आ रही है ये अमावस्या तिथि, तो ये छोटी सी रेमेडी ये ज़रूर से ज़रूर करें।
भाई हर रोज़ आपके घर में झाड़ू पोछा कोई करके जाता है, मगर क्या हुआ, एक दिन तो आप कर ही सकते हैं ना। इस तरह से करके देखिए। अगर सच में चाहते हैं ना कि आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास हो, आपके घर से रोग बीमारी कष्ट दूर हो, आपके घर में खुशियाँ बनी रहे, तो ये छोटा सा उपाय तो बनता है। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इसलिए कि एक आप किसी के पास शेयर करते हैं तो किसी के भी जीवन में कोई परेशानी चल रही है वो अवश्य दूर होगी, और जब वो दूर होगी तो आपको याद ज़रूर करेगा, और जब आपको याद करेगा तो आपके कर्मास आपके साथ रहेंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं कुछ इसी तरह की जानकारी के साथ में। कमेंट्स बॉक्स में जय श्री कृष्णा ज़रूर लिखिएगा। जय।